अयोध्या में आज एक अद्भूत घटना घटी, जिसी देखने के लिए हजारों भक्त एकत्रित हुए। राम नौमी के पावन अफसर पर राम लला का सूर्य तिलक किया गया। दोफेर के बारा बचकर एक मिनिट पर जो अलोगिक त्रश्य सामने आया, वो हर किसी को भाव विभूर कर गया। राम मंदिर में सूरी की पहली किर्णे जैसे ही राम लला के मस्तक पर पड़ी, वहां उपस्तित भक्तों की आखों में आस्था की नई रोश्नी जगमगा उटी। इस दिव विशण को देखने के लिए भारी संख्या में भक्तों का समागम हुआ था। भै प्रगट क्रेपाला दीन दयाला कोशल्या हितकारी आज पारवर्णु प्रमात्मा भगवान से राम की भब दिब नब मंदिर में जन उस्तव हम लोग मना रहे हैं। आज सिद्धपीट एहद्या हरमानगड़े में सुवेरे तीन वजे से जब आरती हुई है लमसं 15 लाक्षि उपर रामभक्तों ने दर्शन और उजन किया है और अपने जीवन को धन किया है। मन पर फुलित हुआ और जीवन सार्थक हुए जिस प्रकार से इतने वरशों के भाद पांच दसक के बाद पारब्रम परमात्मा भगवान से राम की उस भब दिब नब बंदर में आज हम लोग जन मुसम मना रहे हैं। मन पर देश के लिए मंगल कामना और पूरे विश्व में सामन्जस सामानता एकता बनी रहे जो सनातन सिखाता है धर्म की जैह हो अधर्म का नाश हो प्राणयों में सत्भा हो विश्व का कल्यान हो वसुदेव कुटमकम के साथ राम राज के प्रकलपना के साथ हम लोग भगवान का भब मंदर में मना रहे हैं जैजैशियराम मंदर के प्रांगण में मंगल गीत, भजन, कीर्टन और जैगोश की गूंज सुनाई दे रही थी प्रतेक भग्त की भावना इस अद्भुद घटना के साक्षी बनने की थी और उनका उत्सा देखते ही बनता था सूर्य अभीशेक का ये शड केवल पाँच मिनिट तक चला लेकिन इसने इतिहास के पन्नों में अपनी एक अमिट छाप छोड़ दी अयोध्या में इस साल बने नवीन राम मंदिर में पहली राम नौमी के अफसर पर इस घटना का होना इसे और भी विशेश बना देता है आज का दिन अयोध्या में न केवल एक पारंपरिक उत्सव के रूप में मनाया गया बलकि ये धिव्य घटना उन सभी के लिए एक यादकार पल बन गई जिन्होंने इसे अपनी आखों से देगा लोकल 18 अयोध्या से सर्वेश शिवास्तव की रिपोर्ट